आज हम क्लास एट्थ की वर्कशीट ट्वेंटी नाइन करेंगे और आज का जो टॉपिक है वो है बहु प्रतिबिंब। बहु मतलब अनेक, प्रतिबिंब मतलब इमेजेस। जैसे कि आप इस पिक्चर में देख रहे हैं, आप जब भी बार्बर की शॉप पे जाते हैं तो आप जब बाल कटाते हैं तो एक सामने मिरर के सामने आपको बैठाते हैं बार्बर। और अगर आपको पीछे के हेयर कट को देखना है तो बार्बर क्या करते हैं, उसके पीछे भी एक मिरर लगा देते हैं। तो इससे क्या होता है, एक मिरर की सहायता से दूसरा मिरर बाल कैसे कटे हैं उसको जांचने में हेल्प करता है। तो एक से ज़्यादा प्रतिबिंब किसी भी दो मिरर या दो से ज़्यादा मिरर अगर हम दर्पण को यूज़ करते हैं तो उनके बीच के कोणों पर निर्भर करता है कि कोण कि, किस एंगल पे बना है, उसके आधार पर प्रतिबिंब है वो बनते हैं। सिक्स क्लास में आपने पढ़ा होगा Periscope के बारे में। Periscope में दो समतल दर्पणों का प्रयोग किया जाता है और उसमें जो परावर्तित प्रकाश होता है वो उसको दोबारा पुनः परावर्तित कर देता है। और Periscope जो होता है उसका उपयोग पनडुब्बियों में, टैंकों में, सैनिकों द्वारा बंकरों में इन सब में किया जाता है ताकि वो बाहर की उन चीज़ों को देख सकें जो उनके सामने नहीं हैं। मतलब आसपास अगर उनको कोई ख़तरा है तो वो उन Periscope के माध्यम से उनको देखा जा सकता है। इसी तरीके से एक kaleidoscope होता है जो कि बहुमूर्तिदर्शी कहा जाता है, जिसमें मल्टीपल रिफ्लेक्शन होता है। उसको भांति भांति आकर्षक पैटर्न हम उसमें बना सकते हैं। तो इसके लिए कैसे बनाया जाता है kaleidoscope, उसके लिए आपको तीन समान आकार के आयताकार समतल दर्पण चाहिए, जैसे ये वाले हैं। दो स्ट्रिप स्ट्रिप्स होंगी, त्रिकोणीय कांच के टुकड़े होंगे, कार्ड शीट होगी, सेलो टेप और रबर बैंड। इन चीज़ों की आवश्यकता होगी बनाने के लिए। और सबसे पहला स्टेप क्या है कि तीनों दर्पणों की जो स्ट्रिप्स को प्रिज्म की आकृति में चित्र अनुसार जोड़ना आपको, कि प्रिज्म आपने देखा है। इसी तरह त्रिकोणीय जो ट्यूब है उस पर रबर बैंड या सेलो टेप से, जैसे यहाँ पे किया हुआ है, उसको फिक्स करना है। अब इसे किसी बेलनाकार ट्यूब के अंदर ठीक से डाल दें, ये वाला जो दिख रहा है। अब इस बेलनाकार ट्यूब के एक सिरे पर त्रिकोणीय कांच की पट्टी लगा दें और दूसरे सिरे पर एक और ग्लास प्लेट लगा लें और इसी ट्यूब के थोड़ा सा अंदर की तरफ लगाएं। अब इसके ऊपर बहुरंगी चूड़ियों के टुकड़े रखें। ट्यूब के इस छोर को एक दूसरी ग्लास प्लेट के साथ ट्रेसिंग पेपर के साथ कवर कर दें और कार्ड शीट के एक टुकड़े के साथ ट्यूब के दूसरे छोर को भी कवर कर दें और केंद्र में एक छेद छेद के माध्यम से झांकें और सुंदर पैटर्न का मजा लें। इस तरह का पैटर्न जो चूड़ियाँ जैसे डाली थी उसमें, तो आपको इस तरह का पैटर्न है, ब्यूटीफुल पैटर्न आपको इस kaleidoscope में या बहुपारदर्शी में बहु रूप दर्शक में दिखाई देंगे। अब इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, जैसे Periscope क्या है जो मैंने ऊपर बताया, इसका उपयोग कहाँ किया जाता है। जब आप हेयर ड्रेसर के पास जाते हैं तो सिर के पीछे की कटिंग कैसे देख पाते हैं, एक दूसरा मिरर इस्तेमाल करते हैं। बहुमूर्तिदर्शी बनाने की विधि क्या है जो हमने ऊपर डिस्कस की। चौथा जो क्वेश्चन है उसमें पूछा कि दो समानांतर समतल दर्पण एक दूसरे से 40 सेंटीमीटर के अंतराल पर रखे हैं, इनके बीच एक मोमबत्ती के कितने प्रतिबिंब बनेंगे। यहाँ पर डिस्टेंस मैटर नहीं करती, अगर दो पारदर्शी जो मिरर हैं वो एक दूसरे से एक दूसरे के सामने रखे हैं तो यहाँ पर मल्टीपल रिफ्लेक्शन होगा, तो इनफाइनाइट मिरर बन सकते हैं, कितने भी मिरर बन सकते हैं, कितने भी मिरर के इमेज बन सकते हैं। तो मोमबत्ती के यहाँ पर इनफाइनाइट या अनंत हम जिसको कहते हैं हिंदी में, इतने प्रतिबिंब आपको दिखाई देंगे। Now the time for the English medium students, and today's worksheet is worksheet 29 for the class 8th, and we are going to study about the light, and the main topic of today's worksheet is multiple images. The reflected light rays can be reflected again. This is very important, uh, line for multiple images. For example, if there is a one mirror and one mirror is here in front of these, if, uh, light incident on this, uh, mirror from any angle, it reflects with the same angle, then same it reflect and then it reflects. So multiple images can be formed when, uh, in uh, reflected light incident on the another mirror as, uh, in the form of incident ray. The reflected light can be reflected again. So when you visited the hairdresser, dresser, she or he makes you sit in front of the mirror, and after your haircut is complete, she holds the mirror behind you to show you how the hair has been cut, and you could see the hair at the back of your head. You can see this picture. The reflected light rays can be reflected again if incident on another mirror and form multiple images. Because one mirror is here and another mirror in front of you, so multiple images are formed. The number of images formed will depend upon the angle between the mirrors. And you have also learned, uh, another device, that is periscope, in the class 6. Periscope is a device that works on the multiple reflections, and the periscopes makes use of two plane mirrors at an angle. Periscopes are used in submarines, tanks and by the soldiers in the bunkers to see things outside which are not in the direct range of the viewer. So it's very very helpful for security purpose in the, on the borders. And one more device is there which is also based upon the multiple reflection of light, that is kaleidoscope. And multiple image formation is formed due to the multiple reflection. And how can you make a kaleidoscope? Then for this you have to you use three rectangular plane mirrors, strips of the equal size, and two triangular glass pieces, card sheets and cellotapes. Then you have to make the three rectangular plane mirror strips and join them as shown in the figure like this.
Then slip the rubber band on the triangular tube. Fix this triangular tube in a cylindrical tube. Make two triangular glass plates and cover one glass plate with a tracing paper. Place one of the triangular glass plate at the end of the tube which such that it is a little inside the tube. Now place some multiple colored bangles pieces over it. Cover this end of the tube with another uh, triangular glass plate covered with tracing paper and cover the other end of the tube with a piece of the card sheet and make a hole in the center so that inside view can be seen from this hole. Now the kaleidoscope is ready and you can peep through the hole directing the other end of the tube towards the light. These beautiful patterns you can see through the kaleidoscope. Now do these questions in your notebook. I hope you understand the concept of multiple reflection of the light, periscope and kaleidoscope. Thank you so much. Keep watching Super Vigyan.